सफलता पाने के लिए हमें पहले विश्वास करना होगा कि हम कर सकते सफलता मुझे तब तक नहीं मिल सकती जब तक सफलता पाने की इच्छा मजबूत ना हो हमेशे अपना बेश्ट करो जो तुम अभी बोते हो बाद भी वही तुम काड़ते हो वह से मतलब नहीं कि तुम कितनी जीरे चलते हो जब तक कि तुम रुकते नहीं हाँ हो तुम वही से सुरू कर दो और जो कुछ भी है तुम्हारे पास उसका ही उपयोग करो और वही काम करो जो तुम कर सको हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम छोड़ देते हैं, सफलता एक रास्ता है कि एक बार और परियास किया जाए अब तक किसी काम को किया नहीं जाता वर असंभाव ही लगता है कभी माफ नहीं कर सकता, माफ करने के लिए ताकत की जरूरत होती है अपने दिल की सुनिये, उसे पता होता है, सच में कि आप क्या बनना चाहते है सबसे बड़ा दुसमें, तुम्हें उतना नुकसान नहीं पहुचा सकता जितना की तुम्हारा खराब भी जाए महानकार यह ताकत से नहीं लगातार लगे रहने से बुर दर्द दर्द हैं, पर दर एक बिमारी है यह आदमी के विल्चेर पर होने से ज़्यादे खतरनाक है इसो जो नाभविस्य की चिंता करो, अपने दिमाग को वर्तमान में लगाता है तुम अभी सही रास्ता देखी नहीं पा रहे हो इसका मतलब यह नहीं की सही रास्ता है ही नहीं आप सबसे सकती साली हत्यार है जिसका उप्योग आप दुनिया को बदनने के लिए कर सकते है इसा भविस्य का एक पासपोर्ड है कल का उन लोगों के लिए जो आज इसकी तैयारी करते है सुरू करने के लिए आपको महान नहीं होना चाहिए बलकि सुरू करके आपको महान बनना को बात करने का एक तरीका है कि आप बात करना चोड़ें और जो करना है वो सुरू करना है काम्याबी को इतना चोटा ना समझे सिर्फ नसीब वालों को भी नसीब होती है बहतर है गमाने के हिसाफ से धोका खा जाते हैं अक्सर जाज़ा बोलने वाले सफल वैक्ति बनने की कोशिश मत करो बलकि मुल्मे उपर चलने की कोशिश करो अपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने की कीमत चुपाने में तयार रहते हैं वह हमेसे खुस रहती है, खुस से कहो कि तुम क्या बनोगी, फिर गो करो जो तुमें करना है, कोई भी महान रहती है, खुसरों की कमी के बारे में थिकायत नहीं करता है, अगर आप इस इंसान की तलास कर रहे हो, जो आपकी जिन्दगी बदलेगा, तो आइने में देख लो, अगर आप महानता हासिल करना चाहते हैं, तो इजादत लेना बंदक करिये, तो अपनी सोच नहीं बदल सकते, वे खुछ नहीं बदल सकते, अलतियाँ इस बात का सबूत है, कि आप परियास कर रहे हैं, खुछ नहीं बदलती, एक निरणाय कुछ नहीं बदलता, बलकि एक निष्च मुझ बदन देता है। सफलता अकेले में गले लगाती है। क्यों पसंद है।